चलिए दोस्तों बात करते हैं सिको नई क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा है to get ratio P ratio Q, P not equal to Q, one has to be add a number to each term of the ratio X ratio Y, the number is. यानी एग्जामिनर क्या कह रहा है कि एक्स और वाई में एक नंबर जोड़ता है, जिसे नंबर जोड़ने पर जो रेशियो जो होता है वो पी बाई क्यू के बराबर हो जाता है, यानी पी बाई क्यू हो जाता है। तो एग्जामिनर पूछ रहा है कि वो नंबर क्या है। तो देखिए मैंने माना कि भाई वो जो नंबर था क्या था, पहले नंबर था एक्स और वाई के रेशियो में था। अगर मैंने इसमें एक नंबर ए जोड़ दिया और एक नंबर मैंने यहाँ जोड़ दिया तो ये बराबर हो जाता है आपका किसके बराबर में, आपका पी बाई के क्यू के फॉर्म में हो जाता है आपका। क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये मेरे पास में क्यू एक्स हो जाएगा आपका, प्लस का आपका क्यू और ये ए हो जाएगा बराबर में, ये हो जाएगा पाई पी वाई हो जाएगा और प्लस में आपका पी ए हो जाएगा आपका। यहाँ से मैंने क्या किया आपका जो मेरे पास में ए वाला उसको इधर भेज दिया, इसको इधर भेज दिया, तो क्यू एक्स माइनस का P Y, Y is equal to में क्या हो जाएगा, यहाँ से कॉमन निकालेंगे आपका ये हो जाएगा तो ये हो जाएगा आपका ए, तो पी माइनस का क्यू ये वैल्यू हो जाएगी मेरी, इसको यहाँ भेजेंगे तो क्यू एक्स माइनस का पी वाई अपॉन में पी माइनस का क्यू हो जाएगा इस इक्वल टू में ए, यानी कि ये नंबर ऐड करेंगे तो इसका रेशो जो है इसके बराबर हो जाएगा, यानी कि पी यानी क्यू एक्स माइनस का पी वाई पी माइनस का क्यू, यानी कि ऑप्शन जो सी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।